जय माता दी गाइस, कैसे हैं आप लोग? आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो जैसे कि कल के ब्लॉग में आप लोगों ने देखा कि हम रानी के यहाँ थे, लेकिन पूरा ब्लॉग नहीं आप लोगों तक पहुँचा पाए क्योंकि काफ़ी लंबा ब्लॉग हो जाता। तो हमारे यहाँ ना जब पूरा खाना बन जाता है तो भगवान जी को भोग लगता है। हो सकता है आप लोगों के यहाँ भी ऐसे ही होता हो और ऐसे ही करना चाहिए। कहते हैं भगवान का भोग लगने के बाद आप भंडारे में खाना अगर डलवा दो, मतलब वहाँ पूरा खाना मिक्स करा दो, तो कभी मतलब खाना शुरू से लेकर के लास्ट तक कभी घटता नहीं है और भंडारे की मतलब बढ़ोतरी होती जाती है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मंदिर के पीछे ही खाना बन रहा था और सभी मतलब अभी रिश्तेदारों में ज़्यादा कोई नहीं आया था और ये टाइम था ना साढ़े चार बज रहे थे। तो यहाँ पर रानी और हम सब पी रहे थे नींबू पानी, पुदीना पानी। और होता है ना गर्मियों में ये सब चीज़ों की व्यवस्था होनी चाहिए। वैसे व्यवस्था में कोई कमी नहीं थी, बहुत अच्छी व्यवस्था जैसे कि गांव में है तो गांव से भी बहुत अच्छी व्यवस्था हुई थी। और मंदिर देख सकते हैं, ये रानी के ससुर जी ने मंदिर बनवाया था और बहुत ही अच्छा गांव में देखिए हरा भरा सब दादा लोगों का मकान, चाचा लोगों का मकान। और यहाँ पर ना गाय बछड़े को दूध पिला रही थी, तो परी के हाथ में फ़ोन था तो वो भी अपना वीडियो कैच कर ली हैं। और मीना हम दोनों लोग मतलब रानी के साथ आ गए थे, तो माता रानी के दर्शन भी कर लिए और आप लोगों को भी दर्शन करा दिए। और यहाँ पर परी बिटिया भी आ गई हैं, तो आप लोगों को अपनी हेयर स्टाइल दिखा रही हैं। तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि हमारी परी बिटिया कैसे लग रही हैं। वैसे हमारी परी बिटिया बहुत ही प्यारी है। और हम अपनी हालत बताएं ना, होता है ना जब गर्मियों गर्मियों में कहीं निकलो तो गला कितना भारी हो जाता है। इस समय हमारी तबीयत कुछ ठीक नहीं चल रही है, फिर भी हम सोच रहे हैं कि हमने वीडियो शूट किया है तो एडिट करके आप लोगों तक पहुंचाना चाहिए। नहीं आप लोग भी परेशान हो जाते हो कि दीदी ऐसा क्या हुआ। तो कोई बात नहीं, आप लोग इतने अच्छे प्यारे प्यारे कमेंट डालते हो, आप हमारी फीलिंग समझ सकते हो कि इस समय आपकी दीदी काफ़ी परेशान चल रही है। और परेशानी बस यही है, जब गर्मियों में ना जाना आना होता है ना तो अक्सर हमारी तो तबीयत बहुत ख़राब हो जाती है। और देख सकते हो ये बाहर का व्यू है, जहाँ पर लग रहा है यहाँ बफर का सिस्टम है। तो जितने आ रहे हैं रिश्तेदार सब अपना बैठ रहे हैं, काफ़ी लोग लखनऊ से भी आ गए हैं। और यहाँ रानी की नंद हैं, बुआ हैं, सभी लोग। तो हम ना सोचे थे कि यहाँ से हम दो ढाई घंटे बाद निकल जाएंगे, लेकिन नहीं निकल पाए हैं क्योंकि रानी और परी मतलब परी के पापा यानी शिंकू भैया का कहना था कि दीदी जब तक खाना नाश्ता नहीं शुरू हो जाएगा तब तक आप लोगों को नहीं जाना। लेकिन हमारी कुछ तबीयत ठीक नहीं थी तो हमारी इच्छा भी नहीं कर रही थी खाना खाने की।
लेकिन सभी लोग ज़बरदस्ती कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत तो खाना ही पड़ता है, बिना खाना खाए भी अपना शरीर कहाँ चलने वाला है। तो यहाँ पर रानी की नंद लवली भी आई हुई थी बॉम्बे से और उनकी ये लड़की है लब <laughs> देख सकते हैं कैसे स्टाइल अपनी कर रहे हैं। सब बच्चों के हाथ में फ़ोन दे दो ना तो अपने आप पूरी वीडियो कैसे शूट कर लेते हैं। और यहाँ पर हम भी खड़े हुए हम सिर्फ देख रहे हैं। और वैसे भी परी के पापा ना हमको बहुत बहुत ही मानते हैं, यानी शिंकू भैया मतलब दीदी दीदी कह के दीदी अभी आपको नहीं जाना है और सबसे मिल करके जाना है। तो होता है ना जब अपने सब आते हैं दूर दूर से रिश्तेदार तो फिर अच्छा भी नहीं लगता। रानी भी मना करने लगी और हमको ना अभी कहीं रात में ही मतलब शाम को ही निकलना है, क्योंकि आज ना दो जगह तिलक हैं, इसीलिए वहाँ भी पहुँचना बहुत ज़रूरी है। अभी आप लोगों से मिलवा रहे हैं कि हमको कहाँ जाना है, अपने खास ही हैं जहाँ हमको जाना है। तो यहाँ पर इनके भी मिल गए थे पुलिस और इंस्पेक्टर, जैसे गाज़ियाबाद से, दिल्ली से, लखनऊ से, तो भी इनके सब पहचान के मिल गए थे। तो इनसे भी इनकी काफ़ी मतलब बातचीत होती रही, तो इनका भी मन लग गया था यहाँ पर। वैसे भी ये जल्दी कहीं रुकते नहीं हैं, डेढ़ दो घंटे में ही भाग लेते हैं, लेकिन इन्होंने भी यहाँ काफ़ी टाइम दिया। करीब हम लोग यहाँ ना नौ सात आठ घंटे रुके थे, मतलब साढ़े बारह बजे के आए हुए और काफ़ी टाइम हम लोगों ने यहाँ पर दिया। तो अब यहाँ से हम निकल रहे हैं, थोड़ी बहुत सभी ने नाश्ता कर लिया। ये रानी की नंद हैं प्रिया, और उनकी छोटी सी प्यारी सी बेबी है, गोदी में लिए हुए हैं। तो देख सकते हैं पूरा मतलब ये भी बच्चों के हाथ में ही फ़ोन था, तो हमको नहीं पता था कि लोग वीडियो शूट कर रहे हैं, पर इन्होंने शूट कर लिया। अभी बाहर कोई नहीं निकला, हम सोच रहे थे चुपचाप जा करके हम गाड़ी में बैठ जाएँ निकल लें, बट रानी और रानी की जिठानी जैसे देखी वैसे ही सब भाग करके आ गई। बोली दीदी मत जाइए अभी, दीदी और रुकिए, खाना पैक करते हैं। तो हमने कहा खाना वाना कौन खाएगा, हम लोगों को अभी और जाना है, अपने महामाया धाम भी जाना है। तो यहाँ पर रानी इतना रोक रही है, अब बोल रही है कि दीदी अभी आपको वापस आना है, जीजा जी से कह रहे तो हम कह रहे हैं ठीक है हम लोग कल आएँगे, देखते हैं जैसे भी होगा। तो यहाँ पर रानी से हाथ जोड़ के प्रार्थना कर रहे हैं कि बहन गुस्सा मत हो, और गुस्से में आ गए थे, बोली दीदी अच्छा नहीं लग रहा, आप लोग खाना नहीं खा रहे हो, ऐसे ही जा रहे हो। तो हम लोग निकल लिए और काफ़ी मतलब शाम भी हो गई थी और इधर का ना थोड़ी सी रास्ता भी ख़राब है। अब आ गए हम लोग मानिकपुर, तो देख सकते हैं यहाँ ना मीना की भतीजी का आज था यहाँ पर तिलक। तो वैसे हमारा यहाँ तिलक में कोई काम नहीं था, लेकिन भैया लोग सब आए हुए थे तो गाड़ी से ना ज़बरदस्ती उतार लिए। और इनके कहने का मतलब था कि हम थोड़ी से दस पाँच मिनट सभी से मिल लेते हैं, क्योंकि जहाँ हम गए थे आप लोगों ने देखा था, वहाँ की वीडियो भी हमने शूट करके डाला था प्रीतू के इंगेजमेंट की, तो वहीं के मतलब उनकी उन्हीं का तिलक है। तो शादी भी बहुत पास में आ गई है, अगर हम पहुँचेंगे तो वहाँ की वीडियो ज़रूर शूट करेंगे। पहले तो सोच रहे हैं जा पाते हैं कि नहीं जा पाते। और यहाँ पर भी सभी का नाश्ता चल रहा है। ये मीना की बहन की बेटी हैं।
फतेहपुर से। तो सब बच्चे भी प्यारे प्यारे आए हुए तो देख सकते हैं। ये मतलब गेस्ट हाउस का कुछ नाम था, पता नहीं, वाटिका गेस्ट हाउस, हम कुछ गेस नहीं कर पाए। अभी आप लोगों को ना जब बाहर निकलेंगे तब थोड़ा बहुत दिखाएँगे, लेकिन वाकई यहाँ पर बहुत अच्छी व्यवस्था थी और इतना खुला खुला सा था, देख सकते हैं कि मतलब गर्मियों में होता है कि ऐसे गेस्ट हाउस से अगर कोई फंक्शन होता है तो मतलब घबराहट नहीं होती है और कितने अच्छे से मतलब फंक्शन में हम लोग इंजॉय करते हैं कि एकदम खुला खुला और बहुत अच्छा लगा। हमको तो ऐसी जगह बहुत अच्छी लगती है कि मतलब उलझन ना हो। अगर कोई भी गेस्ट हाउस में बंद बंद में रहो ना तो बहुत उलझन होती है। अब हम निकल के आ गए हैं बाहर तो हम सोच रहे हैं जल्दी अपने मतलब ससुराल चलते हैं। हमको थोड़ी साड़ी भी चेंज करना था तो रानी की साड़ी हम ले कर के आए हैं। हम सोच रहे थे पता नहीं चाची की ब्लाउज होती कि नहीं, और यहाँ पर मीना को भी यहीं हम भैया लोगों के पास छोड़ देंगे। अब हम आ गए हैं कुंडा तो कुंडा में भी ये तिलक था तो हमारी छोटी वाली चाची, हम सब लोग आए हुए हैं और ये टाइम साढ़े आठ या नौ बजे का था। तो यहाँ की बात आप लोगों से बताएँ, यहाँ पर ना प्राची के ससुर जी दिखे और प्राची के देवर जी दिखे, बट हम उनको पहचान गए लेकिन वो हमको नहीं पहचान पाए हैं। तो हमने सोचा कि कोई पहचान करना ज़रूरी नहीं नहीं तो हम भी शर्मा जाएँगे कि हम कहाँ से कहाँ आए हुए हैं। और ये भी अपने ख़ास थे। तो यहाँ पर हमारी नंद, देवर सभी लोग आए हुए हैं, क्योंकि ये अपने में ही है, हमारे देवर लगते हैं जिनका आज यहाँ से तिलक था। इनके पिताजी भी डॉक्टर थे, तो इसीलिए प्राची के भी ससुर जी डॉक्टर हैं। तो इनका मतलब आपस में कुंडा में बहुत मतलब प्यार था और एकता थी। तो यहाँ पर हमारा चेहरा एकदम से उदास होता है ना, जब तबीयत ठीक नहीं रहती तो कुछ भी अच्छा नहीं लगता है। और ये हमारी देवरानी है, मतलब किसी का वीडियो कॉलिंग आ गया था तो बात कर रहे थे, इन्हीं के देवर की ही शादी है, मतलब हो रही, उन्हीं इन्हीं के देवर का ही तिलक है आज। तो देख सकते हैं और सभी लोग अपने अपने मस्ती में झूम रहे हैं और आगे भी आप लोगों को दिखा रहे हैं कि यहाँ पर मतलब तिलक होने के बाद ना तो होता है ना, थोड़ी बहुत नाच गाना भी ज़रूरी है। और ये इनकी प्यारी सी कितनी सुंदर सी बेटी है, क्यूट सी। तो आगे भी आप लोग देखिए। तो जिस गाने में लोग नाच कूद कर रहे थे वहाँ का म्यूज़िक हमने हटा दिया था, नहीं तो कॉपीराइट आ जाता। अब हम लोग कुंडा से निकल रहे हैं और हमने रास्ते से ही प्राची को फ़ोन लगाया, लेकिन प्राची का फ़ोन नहीं रिसीव हुआ क्योंकि वो भी सो गई रही होगी। और काफ़ी ना साढ़े दस बज गए थे हम लोगों को यहीं पर। हम सोच रहे थे कि दस मिनट के लिए प्राची से भी मिल लेते हैं, क्योंकि यहीं पास में ही उसका घर था और इस समय वो कुंडा में है, लेकिन नहीं मिलना हो पाया। अब ये सुबह का टाइम है तो अपने महामाया धाम आ गए हैं, आप लोगों से जय माता दी बोल रहे हैं।
और यहाँ सब सो सो करके जग गए हैं, अपने अपने काम में लगे हुए हैं। और जो हम अपना किचन बनवा रहे थे ना, ये है हमारा किचन। तो देख सकते हैं थोड़ी बहुत बन भी गया है। और सुबह हम वही उठ करके अपना सब घूमने फिरने लगे, ये भी देखने लगे, रेशू सबको गर्मा करके पानी दे रही हैं। तो इस ब्लॉग को यहीं पे करना चाहते हैं एंड। ब्लॉग पसंद आए लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और इसी तरह स्नेह प्यार देते रहिए। जय माता दी।